दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं hero की तरफ से आने वाली एक बहुत ही बेहतरीन अपकमिंग bike के बारे में, जिसका नाम है Hero Xtreme 125R। इस bike की लीक लगातार काफ़ी तेज़ी से बढ़ते जा रही है और यहाँ पर जो रूमर्स है वो काफ़ी हाई होते जा रहे हैं कि बहुत जल्द लॉकडाउन खुलते ही आपको ये bike आपके नज़दीकी शोरूम पर देखने को मिल जाएगी। बात करें अगर xtreme 125R आने की वजह के बारे में, तो जैसा कि आप सभी को पता है कि इंडिया के अंदर इस वक्त काफ़ी पेट्रोल के प्राइसेस हाई हो चुके हैं और इन्फ्लेशन रेट भी इतनी ज़्यादा हाई हो चुकी है कि कोई भी नॉर्मल सी bike काफ़ी महंगी पड़ जाती है, जिसकी वजह से देखा जाए तो कहीं ना कहीं जेब पर ये बाइकें काफ़ी भारी पड़ जाती हैं। फिर चाहे वो इसका रजिस्ट्रेशन करवाना हो और चाहे इसमें पेट्रोल डाल करके इस bike को लगातार रन करना हो। तो इस वजह से अब इंडिया की इकोनॉमी सिर्फ इतनी ही है कि वो 150 सीसी के सेगमेंट को ही सबसे ज़्यादा प्रेफर करते हैं। वैसे तो 125 सीसी सेगमेंट ही एक ऐसा सेगमेंट बचा रह गया है जिसमें कोई भी कंपनी अपने मैक्स परफॉर्मेंस को दिखा सकती है, फिर चाहे वो लुक वाइज हो या फिर इंजन का परफॉर्मेंस वाइज। लेकिन हाँ, इंजन का परफॉर्मेंस 125 सीसी के सेगमेंट में ही रहेगा। और xtreme 125R आने की वजह भी काफ़ी कुछ बाइकें ऐसी हैं जो कि ऑलरेडी 125 में लॉन्च हो चुकी हैं। आपको पता है कि एन एस 125 अभी अभी हाल में लॉन्च हुई है, जो कि काफ़ी पॉपुलर हुई है और काफ़ी समय से इसका इंतज़ार हो रहा था, करीब डेढ़ सालों से इसका इंतज़ार था कि अब आएगी अब आएगी, लेकिन जस्ट लॉकडाउन से कुछ दिन पहले ही इसे लॉन्च कर दिया गया। लेकिन मेरा मानना है कहीं ना कहीं थोड़ा सा और डिले करते, लॉकडाउन खुलने के बाद एन एस 125 को लॉन्च करते तो सेल काफ़ी कुछ अच्छी हो जाती। खैर, किस्मत की बात है, लॉकडाउन लग गया। और अगर देखा जाए तो KTM की तरफ से आने वाली आरसी और ड्यूक दोनों ही आपको 125 सीसी के सेगमेंट में मिल जाती है, जो कि हाँ काफ़ी महंगी ज़रूर है, लेकिन हाँ एक कदम ज़रूर है कि 125 सीसी के सेगमेंट में काफ़ी बाइकें लॉन्च हो चुकी हैं। और अगर और कंपनियों की तरफ से अपकमिंग को देखा जाए तो आपको TVS की तरफ से फ्योरो आती है 125, जो कि बहुत जल्द आ जाएगी, अपाची 125 जिसका इंतज़ार काफ़ी वक्त से है, और यामाहा की तरफ से भी उम्मीद लगाई जा रही है कि एम टी 125 कहीं ना कहीं लॉकडाउन खुलते ही एक दो महीने बाद लॉन्च ज़रूर हो जाएगी। सुजुकी की तरफ से अगर अपकमिंग की बात करें तो वहां पर आपको G six R one five आ सकती है, जिसकी काफ़ी कुछ लीक्स नज़र आ रही है इंडिया के लिए। अब अगर देखा जाए xtreme 160 आर को, तो वो काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर हुई थी अपने सेगमेंट में और ये लुक भी काफ़ी अच्छा आपको प्रोवाइड करवा देते हैं बहुत ही कम बजट में अगर देखा जाए तो। अब अगर xtreme 160 आर के एक शोरूम प्राइस की बात की जाए तो सिंगल डिस्क और ड्यूल डिस्क दो वेरिएंट में वो bike आया करती है। और यहाँ पर अगर सिंगल डिस्क की बात की जाए एक्स शोरूम प्राइस तो वो लगभग एक लाख सात हज़ार चार सौ नब्बे रुपये की बनती है। वहीं अगर उसके ड्यूल डिस्क वाले वेरिएंट को चूज़ किया जाए तो वो एक लाख दस हज़ार पाँच सौ चालीस रुपये की बनती है। लेकिन आपको पता है कि xtreme 125R को अगर मैन्युफैक्चर किया जाएगा तो वो सिंगल डिस्क के साथ साथ ही आएगी, क्योंकि आपको पता है कि प्राइजेस काफ़ी डाउन रखने हैं। ऑलरेडी एक लाख सात हज़ार चार सौ नब्बे रुपये में वो अपना एक सौ साठ सीसी का इंजन बेच रहे हैं, तो अब इससे ज़्यादा तो कभी किसी कीमत पे हो नहीं सकता और काफ़ी डाउन भी प्राइस को रखना पड़ेगा, तब जाकर के एक वेरिएशन तैयार हो पाएगा इन दोनों ही बाइकों में। बात करें अगर xtreme 1 आर के पावर और परफॉर्मेंस की, तो इस bike का पावर लगभग लगभग आपको 12 पीएस की मिल जाएगी और टॉर्क लगभग 11 एनएम का आपको देखने को मिल सकता है, जो कि काफ़ी पेपी रहेगा। आपको bike को उठाने में बिल्कुल भी महसूस नहीं होगा कि ये इतना अच्छा परफॉर्मेंस कैसे दे सकती है। यहाँ पर अगर देखा जाए तो कटौतियाँ काफ़ी चीज़ों में होने वाली हैं, जैसे कि टायर के प्रोफाइल में, चाहे वो फ्रंट हो चाहे वो रियर हो, तो दोनों ही में आपको प्रोफाइल में काफ़ी कुछ कमी नज़र आएगी। इसी के साथ जो सस्पेंशन है वो भी थोड़े से पतले दिए जाएंगे, क्योंकि प्राइस को अगर कट डाउन करना है तो जाहिर सी बात है यहाँ पर काफ़ी चीज़ों में कटौतियाँ की जाएंगी। इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर में भी थोड़ा बहुत changes आपको देखने को मिल सकता है। अब अगर इस xtreme 125R के प्राइस की बात की जाए, एक्स शोरूम प्राइस की बात, तो वो लगभग लगभग आपको 85 से लेकर के 90,000 तक इसका एक्स शोरूम बन सकता है, जो कि आपको पता ही है कि hero की बाइकें थोड़ी सी अदर कंपनियों से महंगी होती हैं और इसकी वजह है कि लोग इन्हें बहुत ज़्यादा पसंद करते हैं, चाहे वो इसका सर्विस सेंटर के हिसाब से हो, चाहे वो इसका रीसेल वैल्यू के हिसाब से हो। क्योंकि आपको पता है कि बजाज की रीसेल वैल्यू उतनी अच्छी नहीं होती है, कहना तो नहीं चाहिए, लेकिन हाँ इतनी रीसेल वैल्यू नहीं होती है। जबकि hero की बाइकों की रीसेल वैल्यू काफ़ी अच्छी है, यामाहा की बाइकों की भी रीसेल वैल्यू थोड़ी ठीक है, और केटीएम की तो भाई साहब पूछिए मत, उनकी तो प्राइसेस हाई ही रहते हैं सेकेंड हैंड, चाहे आप पाँच साल चला लीजिए चाहे आप दस साल चला लीजिए। तो इन सभी चीज़ों के फ़ायदों को देखते हुए कहीं ना कहीं xtreme 125R थोड़ी सी अदर कंपनियों के 125 सीसी के सेगमेंट के हिसाब से महंगी रहने वाली है। तो दोस्तों आपको मेरी ये वीडियो कैसे लगी जल्दी से नीचे कमेंट में बता देना। भाई वीडियो अच्छी लगे लाइक ज़रूर कर देना। चलिए फिर मिलते हैं किसी और एक अमेजिंग सी वीडियो में, तब तक यार ख्याल रखना अपना और अपनी बाइक्स का। Bye bye.